सभी टेलीकॉम कंपनियों को लगा बड़ा झटका एक नवंबर से बदल जाएँगे। सारे नियम SMS और OTP मिलने में होगी। दिक्कत देश की प्राइवेट कंपनियों में शुरू हुआ बवाल। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, आने वाली एक नवंबर से ट्राई के द्वारा कुछ बड़े बदलाव होने जा रहे हैं, जिसका प्रभाव टेलीकॉम कंपनियों के साथ साथ हम जैसे यूजर्स पर भी देखने को मिलेगा। दरअसल ट्राई के इस नियम के लागू होने के बाद OTP मिलने में काफ़ी देरी हो सकती है, जिससे यूजर्स को काफ़ी दिक्कतें भी हो सकती हैं। और बताया तो यह भी जा रहा है कि इस नियम को आने वाली एक नवंबर दी 2024 से लागू कर दिया जाएगा। इसके अलावा आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ट्राई की इस नई रिपोर्ट में सभी टेलीकॉम कंपनियों की पोल खोल दी है दोस्तों। इतना ही नहीं, इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि भारत के लोग किस टेलीकॉम ऑपरेटर के ऊपर अपना भरोसा जाता रहे हैं और क्या वाकई में लोग 5G सेवा से खुश हैं। इसके अलावा टेलीकॉम सेक्टर में क्या प्रक्रिया चल रही है, ये पूरी खबर जानेंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दरअसल telecom regulatory authority of India यानी ट्राई ने सभी टेलीकॉम ऑपरेटर को निर्देश दिया है कि वह एक नवंबर से मैसेज रिसीबिलिटी को लागू करें। लेकिन अब सवाल यह उठता है कि आखिर मैसेज रिसीबिलिटी क्या है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक नवंबर से आपका फ़ोन पर आने वाले सभी मैसेज और कॉल पर निगरानी रखी जाएगी। दोस्तों, अगर साधारण शब्दों में कहा जाए तो आपके मोबाइल पर आने वाली सभी तरह की फर्जी कॉल और मैसेज को रोकने का नया सिस्टम बनाया जा रहा है। दरअसल इस नियम के आने के बाद फर्जी कॉल और मैसेज को पहचानना बहुत आसान हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि ऐसी कोई मैसेज या कॉल आपको ना मिले तो इसे ब्लॉक करने का ऑप्शन भी आपको दिया जाएगा। साथियों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ट्राई ने अगस्त में सभी टेलीकॉम कंपनियों को निर्देश दिया था कि इस महीने से बैंक, ई कॉमर्स और वित्तीय संस्थान से आने वाले ऐसे सभी मैसेज और कॉल को ब्लॉक किया जाए, टेलीमार्केटिंग प्रमोशन से जुड़े हैं। इसके अलावा ट्राई ने यह भी कहा है कि टेलीमार्केटिंग मैसेज का एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट होना चाहिए, जिससे उसकी पहचान करके प्रमोशन कॉल और मैसेज पर रेड फ्लैग लगाया जा सके, जिससे यूजर्स को यह पता चल सके कि आखिर उसके मोबाइल पर आने वाले मैसेज और कॉल नॉर्मल है या फिर प्रमोशन वाले हैं, क्योंकि इससे फ्रॉड की समस्या से छुटकारा मिल सकता है। जैसा कि आपने आजकल देखा होगा, हमारे आसपास कई ऐसे केस सामने आते हैं जिसमें लोगों के साथ धोखा करके उनका बैंक बैलेंस उड़ा दिया जाता है और यह पूरा काम सिर्फ एक OTP के जरिए होता है। और यह घटना आजकल हजार लोगों के साथ हो रही है। दोस्तों, इन सभी परेशानियों को देखते हुए ट्राई के द्वारा एक सख्त कानून बनाया है और इसे बहुत ही जल्द भारत में लागू कर दिया जाएगा।
लेकिन इसके बाद भी अगर आपके फ़ोन पर कोई प्रमोशन कॉल या मैसेज आता है तो ऐसे में आपको पहले ही अलर्ट कर दिया जाएगा या फिर आपकी स्क्रीन पर स्पैम कॉल या मैसेज का नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, जिससे आपके साथ कोई भी धोखाधड़ी नहीं होगी। हालांकि इस नए नियम के लागू होने को लेकर कुछ दिक्कतें भी सामने आ रही हैं, क्योंकि इस नियम के रोल आउट होने के बाद सभी बैंकों के इम्पॉर्टेंट मैसेज और OTP मिलने में देरी हो सकती है। दोस्तों, अगर ऐसा होता है तो ऑनलाइन पेमेंट में काफ़ी दिक्कतें हो सकती हैं। इसके अलावा टेलीकॉम ऑपरेटर कंपनियों ने बताया है कि वह एक नवंबर से नया सिस्टम लागू करने के लिए तैयार है, लेकिन इस नियम के आने के बाद कुछ लोगों को फ़ायदा होगा तो कुछ लोगों को परेशानियां भी देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि आजकल सभी ज़रूरी काम OTP के ज़रिए किए जाते हैं। अगर यूज़र्स को OTP ही नहीं मिलेगा तो इससे काफ़ी ज़्यादा परेशानियां होने वाली हैं। हालांकि ऐसा भी नहीं है कि OTP आना पूरी तरह बंद हो जाएंगे। दरअसल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कुछ ऐसी कंपनियों और ऐसे ऐप्स जो कि भारत सरकार द्वारा वेरीफाइड है, उनके OTP और कॉल आप तक पहुंचाते रहेंगे, क्योंकि इन सभी को भारत सरकार के द्वारा मैनेज किया जाता है और यह कंपनियां आपके साथ कोई धोखा नहीं कर सकती। दोस्तों, भारत में हर दिन करीब 1.5 से लेकर 1.7 मिलियन कमर्शियल मैसेज भेजे जाते हैं, जबकि जियो, एयरटेल और वीआई जैसी टेलीकॉम कंपनियों ने इस नए नियम को शुरू करने को लेकर दो महीने की छूट मांगी है। चलिए अब बात करते हैं BSNL कंपनी के बारे में। जैसा कि हम सबको पता है कि इस वक्त BSNL अपने 4G नेटवर्क को अपडेट करने में लगा हुआ है और जैसे ही यह काम पूरा हो जाता है तो प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों को डिस्ट्रॉय करने के लिए BSNL अकेला ही काफ़ी होगा। दरअसल ट्राई के द्वारा जारी की गई नई रिपोर्ट देश की सभी टेलीकॉम कंपनियों के ऊपर बड़ा इम्पैक्ट डालती है। इसके अलावा सरकारी टेलीकॉम कंपनी BSNL और देश की प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों के बीच किस प्रकार से जंग चल रही है, यह खबर भी आपको आगे जन को मिलेगी, इसलिए वीडियो में बने रहिए आखिरी तक। दरअसल ट्राई के द्वारा जारी की गई इस नई रिपोर्ट के अनुसार अब इंडिया में टेलीकॉम सब्सक्राइबर्स की संख्या लगभग 120 करोड़ पहुंच चुकी है, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर होता है। इसके अलावा अगस्त महीने के आंकड़ों की बात करें तो सबसे ज्यादा user base Reliance Jio company का था, जिसका अगस्त महीने में टोटल यूजर बेस लगभग 45 करोड़ बावन लाख था। इसके बाद दूसरे नंबर में थी भारतीय एयरटेल कंपनी। इसके अगस्त महीने में कुल यूजर्स 28 करोड़ 44 लाख थे, जबकि तीसरे नंबर पर वीआई कंपनी मौजूद थी, जिसके टोटल यूजर्स केवल 12 करोड़ ही थे। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अगस्त महीने में वीआई की 4G स्पीड बहुत स्लो थी, जिसे ग्राउंड लेवल पर बहुत बड़ा फर्क देखने के लिए मिल रहा था।
चलिए अब आखिरी में बात करते हैं BSNL कंपनी के बारे में, जिसका अगस्त महीने में टोटल सब्सक्राइबर बेस लगभग तीन करोड़ बासठ लाख था, क्योंकि बहुत ज़्यादा कम है और इसी वजह से वह फोर नंबर पर आती है। दोस्तों, ये जो सब्सक्राइबर बेस हमने आपको बताया है वह वायरलेस एंड वायर कनेक्शन दोनों का है और यहाँ पर सबसे बड़ा इम्पैक्ट डाल रहा है टेलीकॉम कंपनियों का यूज़र बेस, क्योंकि अगर टेलीकॉम सर्विस में थोड़ा सा भी अप डाउन होता है तो जी टेलीकॉम कंपनी के पास सबसे ज़्यादा ग्राहक होंगे। इस टेलीकॉम कंपनी को सबसे बड़ा लॉस होगा, क्योंकि ऐसे में ज़्यादातर ग्राहक दूसरे नेटवर्क पर शिफ्ट होने लगते हैं। इसलिए अब भारत के लोगों ने दोबारा से प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों पर भरोसा करना कम कर दिया है, क्योंकि जब से प्राइवेट टेलीकॉम कंपनी ने अपने रिचार्ज PLAN की कीमत बढ़ाई है, उसके बाद लगातार ग्राहक एक कंपनी से दूसरी कंपनी में शिफ्ट हो रहे थे और यह सिलसिला अगस्त महीने में भी नहीं रुका और इसका सबसे बड़ा घाटा रिलायंस जियो कंपनी को हुआ है, क्योंकि रिचार्ज कीमतों में इजाफा होने के बाद लगभग 45 लाख लोगों ने अपना सिम जियो से BSNL में पोर्ट करवाया है। जबकि एयरटेल कंपनी की बात करें तो लगभग 24 लाख सब्सक्राइबर ने एयरटेल का साथ छोड़ा है, जबकि वीआई की बात करें तो सीआई का यूज़र बेस लगातार घटता ही जा रहा है और अगस्त महीने में लगभग 18 लाख लोगों ने भी वीआई का साथ छोड़ दिया है, जो इन कंपनियों के लिए एक बहुत बड़ी चिंता की बात है। आखिर भारतीय यूज़र्स ऐसा क्यों कर रहे हैं? इसकी सबसे बड़ी वजह क्या हो सकती है दोस्तों? आपका इस बारे में क्या कहना है? एक छोटा सा comment करके ज़रूर बताइए। बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस नई जानकारी के बारे में पता चल सके। बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।